नमस्कार, CNEWsbharat में आप सभी का स्वागत है। खबर राजधानी लखनऊ के कानपुर रोड स्थित कृष्णा नगर से है, जहां आसाराम बापू मानस नगर में आज शाम से नव दिवसीय श्री राम कथा का शुभारंभ प्रख्यात बाल कथावाचक आठ वर्षीय अनुष्का पाठक के मुखारबिंदु से हो रहा है। आपको बता दें कि बाल कथावाचक अनुष्का पाठक देश में सबसे कम उम्र की कथावाचक हैं और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के हाथों प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार 2024 से सम्मानित भी हैं। आध्यात्मिक क्षेत्र में उनकी विलक्षण प्रतिभा का प्रधानमंत्री नर्मदा नरेंद्र मोदी ने भी लोहा मान लिया। कुशीनगर जनपद के नेबुआ नौरंगिया ब्लॉक के ग्राम सभा सौराहा खुर्द के एक साधारण ब्राह्मण परिवार में जन्मी अनुष्का पाठक बचपन से ही कुशाग्र बुद्धि की हैं। चार वर्ष की उम्र से भागवत कथा, श्री राम कथा वाचन के कारण राम भक्त के रूप में उनकी ख्याति बढ़ने लगी। कथा व्यास अनुष्का पाठक इन दिनों पौराणिक तीर्थ स्थल श्रृंगवेरपुर के आनापुर स्थित विद्यार्थी पब्लिक स्कूल में कक्षा पाँच की छात्रा है। कृष्णानगर क्षेत्र में आयोजित श्री राम कथा में कथावाचक के रूप में पहुंची अनुष्का पाठक ने कहा कि भगवान के बताए हुए मार्ग पर चलना और लोगों को उस मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करना हमारे जीवन का मूल उद्देश्य है। वहीं वो अपनी उपलब्धियों का श्रेय अपने बड़े पिताजी एवं परिवार को देती हैं। इसी क्रम में हमारे संवाददाता उमेश विश्वकर्मा ने बाल कथावाचक अनुष्का पाठक से खास बातचीत की। तो आइए आपको दिखाते हैं विलक्षण प्रतिभा की धनी बाल कथावाचक अनुष्का पाठक ने और क्या कुछ कहा।
इस वक्त की बड़ी खबर राजधानी लखनऊ से आ रही है, जहां देश में सबसे कम उम्र की कथा कथावाचक सुश्री अनुष्का पाठक जी यहां लखनऊ की धरती पर मौजूद हैं और उनके मुखारबिंदु से राजधानी लखनऊ के कानपुर रोड स्थित आसाराम बापू रोड पर मानस नगर में दक्षिण मुखी हनुमान मंदिर के समक्ष लोग राम कथा का रसपान करेंगे। अनुष्का पाठक जी इस समय हमारे साथ हैं, आपसे हम बात करेंगे, क्या संदेश देना चाहती हैं इस कथा के माध्यम से। सुश्री अनुष्का पाठक जी, आपका सी न्यूज पर बहुत बहुत स्वागत है, क्या कहना चाहती हैं?
सबसे पहले सी न्यूज के माध्यम से देख रहे समस्त दर्शकों को हमारे तरफ से जय श्री कृष्ण, राधे राधे एवं हम सबको प्रणाम करते हैं।
आज आप लखनऊ की धरती पर आई हैं और देखा जाए इतनी कम उम्र में आप इस मुकाम पर पहुंची हैं, तो इसके पीछे क्या श्रेय देना चाहती, किसको श्रेय देना चाहती हैं, किसकी अनुकंपा रही है कि आप इतनी कम उम्र में इतने अच्छे से कथा सुनाती हैं और लोग उसका रसपान करते हैं?
इसका श्रेय हम अपने बड़े पिताजी को देते हैं, क्योंकि जब हम छोटे थे आ, और छोटे थे तो वो हमें बैठाकर और कथा भी सुनाते थे। हम श्री रामचरितमानस जी का पुस्तक भी पढ़ते थे, श्रीमद् भागवत जी का भी पुस्तक पढ़ते थे। और भगवान की कृपा से ये कथा में हमारा मन लगा और हम भगवान की कथा सुनाने लगे।
अ, क्या उस समय अ, एक जैसे उम्र होती है खेलने कूदने की, स्कूल जाने की, तो क्या इससे मन विरक्त हो चुका था?
अब ऐसा भी नहीं है, लेकिन हम स्कूल भी जाते हैं।
हम्म।
बहुत लोग कहते हैं कि स्कूल नहीं जाते, स्कूल जाइए। तो जो लोग नहीं जानते हैं कि हम स्कूल जान जाते भी हैं, तो हम इस समय फिफ्थ क्लास में पढ़ते हैं और समय पढ़ते हैं और भगवान की कथा भी करते हैं।
कैसे इतना समय निकाल लेती हैं? अ, किताबों का बोझ, उसके बाद ग्रंथों का बोझ, कैसे आप इतना समय निकाल लेती हैं? ग्रंथों का बोझ तो नहीं कह सकते हैं, ये तो व्यक्ति के लिए अ, भाग्य का विषय होता है, लेकिन फिर भी ग्रंथ के पन्ने पलटना, अ, स्कूल के किताबों के पन्ने पलटना, तो कहीं न कहीं थकान महसूस होती होगी और हरासमेंट होता होगा।
देखिए, आपने कहा किताबों का बोझ, ग्रंथों का बोझ, तो ऐसी कोई बात नहीं है, ये कोई बोझ नहीं है, ये तो भगवान की भक्ति है। और भगवान के कथाओं को पढ़ने में, भगवान के लीलाओं को लोगों को बताने में कोई बोझ नहीं है, ये तो भगवान की कृपा है। क्योंकि बिना भगवान की कृपा के न हम सुन सकते हैं और न ही बोल सकते हैं और न ही देख सकते हैं। भगवान की कृपा ही है जिससे हम कथा कह रहे हैं, बिना भगवान की कृपा के कुछ नहीं होता। तो इसलिए तो भगवान की कृपा है, ये कोई बोझ नहीं है। और स्कूल की पढ़ाई की बात तो ये भी कोई बोझ नहीं है, हम स्कूल, ये भी भगवान की कृपा ही है।
ये भी भगवान की कृपा है।
और जो भी भगवान इस समय कर रहे हैं वो सब अच्छे के लिए ही कर रहे हैं, सब अच्छा करते हैं और हम कुछ नहीं करते, सब वही करवाते हैं। तो ये कोई बोझ नहीं है।
आपके इस कम उम्र के जीवन काल में जब से आप कथा सुना रही हैं, तो प्रभु की क्या ऐसी कोई महिमा हुई जो आपके लिए एक अद्भुत क्षण रहा हो या कोई आपके लिए यादगार अ, बात रही हो?
यादगार बात वैसे तो भगवान की हर लीला, भगवान की हर कथा सब वो है, सब चीज़ से प्रेरणा मिलती है। तो कोई एक चीज़ हमारा नहीं है, क्योंकि भगवान की हर कथा हमें अच्छी लगती है और सब यादगार होता है।
अ, आपको याद होगा कि नहीं याद है, आपने इतनी कथाएं सुना चुकी हैं जगह-जगह देश के कोने-कोने में जाकर, कितनी कथाएं लोगों को अब तक सुना चुकी होंगी?
लगभग अभी तक तीस बत्तीस कथा तो हम कर चुके होंगे।
बड़े आयोजन।
और बड़े छोटे का मतलब नहीं होता,
हम्म, हम्म।
कथा का मतलब है। अब आप समझिए कि बड़ा व्यवस्था कर दिए,
हम्म, हम्म।
हर चीज सही हो, पर कथा सुनने वाले अच्छे न हो और कथा सुनाने वाले अच्छे न हो, तो उससे क्या मतलब होता है?
क्या बात है, बहुत बढ़िया बात।
तो मतलब तो कथा का ही होता है ना।
हम्म, हम्म।
तो भगवान की कथा हम अभी तक तीस बत्तीस कर चुके हैं, श्री राम कथा और श्रीमद् भागवत कथा दोनों मिला।
अ, लखनऊ में यह चौथा मौका है।
अब ये तो याद नहीं है हमें, पर अब पता नहीं इतनी सारी कथाएं होती हैं तो ये तो याद रखना वो मुश्किल है।
आप यहाँ पर आई हुई हैं आसाराम बापू रोड मानस नगर में दक्षिण मुखी हनुमान मंदिर के सामने अ, कथा चलेगी, आज पाँच बजे से शुभारंभ होगा। तो इस कथा के माध्यम से आप आम जनमानस को क्या संदेश देना चाहती हैं?
आज, आज तो हम सबसे पहले ये बताएंगे लोगों को कि कोई भी चीज़ हम लोग सुनते हैं, और यही बड़ी सोचने की बात है कि कोई भी चीज़ हम लोग सुनते हैं, इस कान से सुनते हैं, इस कान से निकाल देते हैं। और ज़्यादातर लोग अगर कोई बुरी बात सुन ले, कोई झगड़ा सुन ले, तो वो याद हो जाता है, पर कथाएं जब हम पूछते हैं कहाँ तक सुने, तो कभी-कभी लोग कहते हैं भूल गए।
हम्म, हम्म।
तो ऐसा नहीं करना चाहिए, अपने माता-पिता का सेवा करना चाहिए। सेवा माने बात माननी चाहिए, जो वो लोग कहें वो करना चाहिए। और भगवान की कथा को हृदय में उतारनी चाहिए। कथा सुनने के बाद मनन चिंतन करना चाहिए, तो अवश्य कल्याण होगा। जो भी हम चाहेंगे सब पूर्ण हो जाएगा।
आप हैं सुश्री अनुष्का पाठक जी और यहाँ आसाराम बापू रोड मानस नगर स्थित दक्षिण मुखी हनुमान मंदिर के समक्ष अपने मुखार बिंदु से श्री राम कथा का आम जनमानस को रसपान कराएंगी और आप आम जनमानस से आज अपील क्या करना चाहती हैं, लोगों से क्या कहना चाहती हैं?
हम यही कहेंगे कि आज कथा का प्रथम दिवस है, तो आप सभी लोग पधारें, कथा श्रवण करें और जो लोग नहीं आ सकते किसी भी कारणवश, जो दूर हैं नहीं आ सकते, तो अनुष्का पाठक जी यूट्यूब चैनल पे कथा लाइव चलेगी, तो उस पे आप सभी लोग कथा श्रवण कर सकते हैं।
कितने दिन चलेगी ये कथा यहाँ पर?
ये कथा आज से प्रारंभ हो रही है और ये 18 तारीख, 18 नवंबर 2024 तक चलेगी।
आज से प्रारंभ हो रही है।
अच्छा, 17 तारीख तक ये चलेगी।
सत्रह तारीख तक तो अनुष्का जी ने अपील किया है आम जनमानस से बड़ी संख्या में आए और आपके मुखार बिंदु से कथा का रसपान करें। Umesh Vishwakarma, CNEWS Bharat.
लखनऊ से सी न्यूज संवाददाता उमेश विश्वकर्मा की रिपोर्ट। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए आप जुड़े रहिए CNEWS Bharat के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।